हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि कोटक न्यू पे टीपी एसएल और टीएसएल कैसे लगाएं। तो ये वीडियो ओनली फॉर टीएसएल के लिए और टीपीएसएल भी मैं आपको एक झलक दिखा दूंगा इसके अंदर। तो ये चीज़ फायर्स में भी, फिनवेशिया में भी, ज़ेरोधा में भी एंड एंजल ब्रोकिंग में भी, तीनों चारों पे ऐसे ही काम कर रही है, पर मैं आपको कोटक न्यू पे ये डेमो दिखा रहा हूँ। तो मैं पहले बता देता हूँ, ये कोटक न्यू पे काम कर रहा है, ना कि कोटक पे। कोटक की दो एपीआई है, एक कोटक है, एक कोटक न्यू है। तो कोटक न्यू पे काम कर रहा है। तो और मैं ये भी मान के चल रहा हूँ कि आप हमारे पुराने क्लाइंट हो, आपको हमारी वेबसाइट यूज़ करनी आती है, आपको ट्रेडिंग व्यू से ऑटोमेशन करनी आती है। तो मैं जो बेस होता है, जो मेन कोर होता है कि एपीआई कैसे कनेक्ट करें और ट्रेडिंग व्यू पे अलर्ट्स कैसे लगाएं, ये चीज़ें आपको आती है। तो अभी के लिए हम चलते हैं कोटक न्यू पे। कोटक न्यू पे मैं अपना पेज रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर अभी कोई भी पोजीशन नहीं है। मैंने सुबह कुछ ऑर्डर लगाए थे एक दो क्वांटिटी के चेक करने के लिए, तो उस वो काट दिए, जीरो जीरो है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, हम हम वेबसाइट पे चलते हैं। लॉगिन हूँ, डैशबोर्ड पे क्लिक करूँगा तो डैशबोर्ड पे आ जाऊँगा। डैशबोर्ड पे चलते हैं। डैशबोर्ड पे आने के बाद एपीआई क्रेडेंशियल पे जाऊँगा और यहाँ मैंने एपीआई कनेक्ट कर रखी है और टाइम देख सकते हो, इस टाइम मैंने कनेक्ट करी थी। और आप चाहो तो इसमें ऑटो लॉगिन लगा सकते हो, अपने आप ही कनेक्ट हो जाएगी। सेकंड थिंग इसके अंदर ये है कि आपके पास अगर मल्टी एपीआई है तो आप सारी एपीआई ऐड कर सकते हो। सेम ऑर्डर जो आप चाहोगे वो दूसरों का भी लग जाएगा, मतलब जो ऑर्डर आपके अकाउंट में लगेगा वो दूसरों का भी लग जाएगा। कंडीशन एक ही होगी, एपीआई से ऑर्डर लगना चाहिए। ठीक है जी, तो क्लियर हो गया। अब चलते हैं हम क्या कहते हैं होम पेज पे। हमें सबसे पहले सेंटेक्स बनाना है। सेंटेक्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ गए और यहाँ पर हम सेंटेक्स बनाएंगे। तो यहाँ आप नीचे आएंगे तो आपको दिखेगा एक कोटक सेंटेक्स, एक कोटक न्यू सेंटेक्स है। तो टीपी एसएल टीएसएल खाली कोटक न्यू के लिए, तो कोटक न्यू पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको कई सेंटेक्स मिलेंगे, आप यूज़ करते हो तो आपको पता होगा। फुल्ली एल्गो बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं लोग, पुरानी पोजीशन काटने के लिए, नई पोजीशन लगाने के लिए ऑटो स्ट्राइक प्राइस यूज़ करते हैं। तो आप सभी में टीपीएसएल डाल सकते हो। मैं रेगुलर ऑर्डर ले लेता हूँ, इसका मतलब होता है ओनली फॉर बाय या ओनली फॉर सेल। इसका कोई मतलब नहीं होता, मतलब कि पुरानी पोजीशन काटनी है, नई पोजीशन ऐड करनी है, या ओनली ऐड करेगा पोजीशन। तो हम सिंबल में ये ले लेते हैं, एग्जांपल में जो रखा था आईक्यू। एंड अगर आपको सिंबल चाहिए कोटक न्यू के तो आप ग्लोबल जो ग्लोबल सिंबल है उसके अंदर से कॉपी करके लाओगे। अभी दिखा भी दूंगा थोड़ी देर में। एनएससी कर देते हैं, क्वांटिटी वन कर देते हैं और क्वांटिटी वन करने के बाद बाय कर देते हैं, मार्केट कर देते हैं। सॉरी, इधर ऑर्डर टाइप में टीपीएसएल करना, मार्केट नहीं करना। अब यहाँ तीन वैल्यू है, fake stop loss, fake target, fake TSL. तो हम टीएसएल में अभी जीरो पॉइंट फिफ्टीन डाल देते हैं, मतलब जीरो पॉइंट ट्वेंटी डाल देते हैं, बीस पैसे का टीएसएल डाल रहे हैं। अभी काट के नहीं दिखाऊंगा, पहले मैं आपको समझाऊंगा उसके बाद काट के दिखाऊंगा। और ये तीनों ऑप्शनल है, आप चाहो तो टीएसएल ले लो, आप चाहो तो तीनों ले लो, आप चाहो तो टारगेट ले लो, it's your choice. M I click करेंगे, जनरेट करेंगे, ये हो गया कॉपी। कॉपी पे क्लिक करते कॉपी हो जाएगा। अगर आप सेव सेंटेक्स करोगे तो हमारी ऑर्डर टेबल में ये सेव हो जाएगा। आप वन क्लिक करोगे तो ऑर्डर लग जाएंगे। तो जो लोग बिलीव नहीं करते चार्ट वगैरह पे, वो बिलीव करते हैं अपने ऊपर, किसी इंडिकेटर पे बिलीव नहीं करते, वो उनको पता है कि कब बाय करना है तो ऑर्डर टेबल से वन क्लिक करते हैं तो जितने भी उनके एपीआई ऐड होती है उनमें सब में ऑर्डर लग जाते हैं, या तो उनकी एपीआई ऐड कर रखी होती है तो उनमें ऑर्डर लग जाते हैं। तो चलते हैं हम trading व्यू के चार्ट पे, और यहाँ पर आप कोई भी इंडिकेटर लगा सकते हो बाय सेल का, जब जब वो बाय और सेल देगा कंटिन्यू लूप में चीज़ें चलती रहेंगी जैसे आप चाहते हो, और पीसी बंद भी कर दोगे ऑर्डर लगते रहेंगे, पर मेरे पास इतना टाइम नहीं है तो मैं आपको एक सेमी ऑटोमेशन हॉरिजॉन्टल लाइन लूंगा और उसे मैनुअली ट्रिगर करा के दिखाऊंगा। तो राइट क्लिक जैसे ही करूंगा यहाँ अलर्ट्स कंडीशन डिफॉल्ट ही बन जाती है और मैं इसे छेड़ूंगा नहीं। इधर मैं डाल दूंगा एक ऑर्डर का नाम टेस्ट ऑर्डर, और यहाँ पर मैं सेंटेक्स डाल दूंगा जो मैंने वहाँ बनाया था, ये डाल दिया बीस पैसे का, बीस पैसे का टीएसएल इसमें, और क्रिएट कर दिया। क्रिएट करने के बाद अब यहाँ पर ये अलर्ट्स आपको शो हो रहा है, और जब अलर्ट्स आ जाएगा तो वो अलर्ट्स लॉग में शो होगा। तो मैं इसे मैनुअल ट्रिगर करा देता हूँ। अब वैसे ये कंडीशन ये है कि जब ये कैंडल इस लाइन से टच होगी ऑर्डर हो जा, लग जाना चाहिए, पर अभी इतने टाइम तो है नहीं, इधर आएगी तो मैं जानबूझ के इसे ट्रिगर करा देता हूँ। उससे पहले मैं कोटक का अकाउंट दिखा देता हूँ रिफ्रेश करके कि कोटक के अकाउंट में कोई ऑर्डर नहीं लगा हुआ, ये देख सकते हो नहीं लगा हुआ। तो मैं इधर गया और हॉरिजेंटल लाइन को ट्रिगर करा देता हूँ। जैसे मैं ट्रिगर कराऊंगा इधर अलर्ट्स आएगा, अलर्ट्स आया तो मैं कोटक पे जाऊंगा। इधर थोड़ा सा लेट रिफ्रेश होती है चीज़ें, इसलिए मैं रिफ्रेश मैनुअली कर दूंगा, ऐसे करा और ये देखो एक क्वांटिटी का ऑर्डर आ गया। अब आपको क्या करना, हमारे डैशबोर्ड पे जाना और यहाँ पर दिखेगा आपको फेक मैनेजमेंट, आपको इस पे क्लिक करना। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपको एक एंट्री क्रिएट दिखेगी और ये अभी रनिंग में है, आप देख सकते हो रनिंग। अगर ये एग्जिट हो जाएगा तो एग्जिट दिखेगा, पर अभी ये रनिंग में। अब इसका थोड़ा सा टीएसएल के अकॉर्डिंग मतलब समझा देता हूँ। सबसे पहले तो ये बता रहा है कि भाई आपने इस सिंबल में काम करा है, ठीक है जी, वो तो हमें पता चल गया, ठीक है। प्रोडक्ट टाइप एम आई एस ये भी पता चल गया। इसके बाद ये एल टी पी बता रहा है, ये एल टी पी क्या है, तो मैं बता दूं जब आपका ऑर्डर ट्रिगर हुआ था वो किस प्राइस में, उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, पर उस टाइम का जो करंट प्राइस चल रहा था, एल टी पी चल रहा था, वो हमने कैप्चर करके रख लिया। हमने मान लिया कि उस टाइम का प्राइस एक इक्यासी रुपये चालीस पैसे था, इस चीज़ को ध्यान रखना। अब उसके बिहाफ पे हमने बीस पैसे का टी एस एल लगाया, ये देख सकते हो, ये टी एस एल वैल्यू है एफ टी एस एल। तो बीस पैसे का टी एस एल लगाया तो हमारा जो टी एस एल लगाया वो लगा इक्यासी रुपये बीस पैसे पे। अब ये ऑटोमेटिक ट्रेल होता रहेगा, बीस पैसे सरकता रहेगा और जो सरकेगा वो वैल्यू आपको यहाँ पर शो होगी कि कहाँ पर सेट हुआ है। ये पेज रिफ्रेश करने पे होगी और अगर प्राइस ऊपर को जाएगा जब भी सेट होगी, जैसे अभी आप देख सकते थे बीस पैसे लिखा हुआ था पच्चीस हो गया क्योंकि प्राइस बढ़ गया होगा, तो ये ट्रेल होता रहेगा। इस चीज का आपको ध्यान रखना और इसको चेक करने की भी जरूरत नहीं है। अगर आप चेक करना चाहते हो तो आप चेक कर सकते हो। अगर आपने इसके अंदर टीपी और एसएल लगा रखा होता तो उसकी वैल्यू आपको यहाँ शो होती है, जो कि अभी ब्लैंक शो हो रही है क्योंकि हमने टीपीएसएल लिया ही नहीं। तो अभी आप देख सकते हो ये रनिंग में, और रनिंग में साथ ही में आप देख सकते हो कि ये ट्रेल होके दो सौ इक्यासी रुपये पच्चीस पैसे आगे एक बार रिफ्रेश और कर देते हैं।
और चेक कर लेते हैं। तो मैं पेज को रिफ्रेश करा, क्योंकि ऑटो रिफ्रेश नहीं है इसके अंदर, तो हाँ ये उतना ही है, रिफ्रेश करने पे भी बढ़ नहीं रहा। तो हमें पता चल गया कि इस तरीके से ट्रेल होता है। जब ट्रेल की वैल्यू आ जाएगी बिल्कुल ये पोजीशन को एग्जिट कर देगा, देख लेते हैं इसको एग्जिट कर देगा, पर ये तो बहुत टाइम लेगा, 25 पैसे का डिफरेंस जो ट्रेल है ये तो पता नहीं कहाँ तक चलेगा, तो मैं इतना वेट तो कर नहीं सकता। तो इस केस के लिए मैं क्या करता हूँ, मैं फिर से इधर चलता हूँ, मैं इसको डिलीट मार देता हूँ। इसको मैंने डिलीट मार दिया यहाँ से। अब डिलीट मारने से हुआ क्या, मैं आपको बता दूं कि मेरा ट्रेल जो लगाया था वो काम ही नहीं कर रहा, क्योंकि इसी की भी यहाँ पे ट्रेल लगा हुआ था। अब मैं दोबारा से एक ऑर्डर लगाऊंगा जिसके अंदर मैं ना 5 पैसे का ट्रेल लूंगा। अब मैं आपको दिखा देता हूँ, पहले उससे पहले कुछ चीज़ें दिखा देता हूँ। यहाँ मैंने जो वैल्यू डाली थी 20 पैसे की, मैं मैनुअली कर रहा हूँ, इसे 5 पैसे कर दिया। और इसे करने से पहले पहले मैं लाइन को नीचे लेके आ जाऊँ जिससे हाथों हाथ ट्रिगर ना हो, ठीक है जी। मैं एडिट पे गया और इधर मैंने 0.5 पैसे कर दिया, 0.5 पैसे। अच्छा एक चीज़ नोटिस करना आप, अब मैंने कर तो दिया और एक्टिवेट भी, पर आप एक चीज़ नोटिस करना, मेरी पहले से एक क्वांटिटी लगी हुई है और एक क्वांटिटी का ये ऑर्डर है, तो दो क्वांटिटी हो जाएगी, ध्यान रखना। तो मैं ट्रिगर कराता हूँ और ये मैंने ट्रिगर कराया। अच्छा ट्रिगर कराते मैं दिखाने चले जाऊंगा, बाद में चार्ट दिखाऊंगा। मैं ट्रिगर कराया, जैसे ट्रिगर होगा इधर अलर्ट्स आएगा, इधर अलर्ट्स आया। पहले न्यू पे चलते हैं और रिफ्रेश करते हैं, देखते हैं दो पोजीशन हुई नहीं हुई, और पोर्टफोलियो में गए, दो हो गई। अब फेक मैनेजमेंट पे चलते हैं, एंट्री आई नहीं आई, तो यहाँ पर एंट्री भी आ गई और ये एग्जिट भी हो गया क्योंकि 5 पैसे का था। अगर हम दोबारा जाएंगे देखोगे, अभी मैंने बोला था ये कटी हुई है, तो 5 पैसे का था, ट्रेल हो गया। पर इसके अंदर चीजें बता रखी है वो दिखा देता हूँ। तो हुआ क्या कि जो ये टीएसएल था वो जिस तरह हमने प्राइस कैप्चर करा था इक्यासी रुपये पैंतीस पैसे आया, तो टीएसएल जो हमारा लगा हुआ है इक्यासी रुपये तीस पैसे पे लगा था क्योंकि 5 पैसे का था। तो और फिर जैसे वो ट्रेल हुआ तो एक सौ पैंतीस पैसे पे लग गया, और जैसे ही वो नीचे को आया तो 35 पैसे से जैसे ही नीचे आया उन्हें क्लोज कर दिया। तो एक बार दोबारा से ट्राई कर लेते, क्या पता ये सिचुएशन बन जाए। मैं दोबारा से इस ऑर्डर को एक्टिवेट करता हूँ और ट्रिगर कराने की कोशिश करता हूँ, देखते हैं 5 पैसे जल्दी से ना ट्रिगर हो। हमने ट्रिगर कराया, इधर अलर्ट्स आएगा, इधर अलर्ट्स आया, हम ऑर्डर बाद में देखेंगे, पहले फेक मैनेजमेंट देखेंगे, नहीं तो एग्जिट हो जाएगी। तो अभी नहीं दिख रहा, एक मिनट देख लेते हैं, आ गया ये इधर आ रखा है। तो ये देखिए अभी रनिंग में, अब मैं दिखा देता हूँ 40 पैसे पे प्राइस कैप्चर हुआ, 35 पैसे पे उनने इक्यासी पैंतीस पैसे पे आपकी बिड लगाई। मैं थोड़ा सा माइक इधर करता हूँ, 35 पैसे पे बिड लगाई, 5 पैसे का टीएसएल है। अब रिफ्रेश करेंगे तो देखते हैं, तो अभी कितना हो गया, अभी भी 35 है। तो 5 पैसे का ट्रेल करे जा रहा है, करे जा रहा है। अब मैं पोजीशन में जाके दिखा देता हूँ, ये रही पोजीशन, ये थोड़ा सा लेट अपडेट होती है, अगर रिफ्रेश ना करो ना इनके पास तो लेट ये एग्जिट भी होगी दोबारा से, क्योंकि इनने ट्रेल हिट हो गया होगा। दिखा देता हूँ, तो यहाँ पर भी एग्जिट हो गया। तो ये चीजें मैंने आपको सेमी ऑटोमेशन दिखाई है कि आपको दिखा रहा हूँ, आपको देखने की भी जरूरत नहीं है। आप वैसे मतलब देखना चाहते हो तो देख सकते हो, वैसे देखने की भी जरूरत नहीं है। तो I hope आपको पता चल गया होगा टीएसएल कैसे लगता है। साथ ही साथ चलो टीएसएल की वीडियो है, ऐसे टीपीएसएल भी लगता है इसी के अंदर, पर उसकी वीडियो अलग से बना दूंगा, ये टीएसएल की वीडियो के नाम से रह जाएगा। Thank you for watching this video and bye.